कि आईए दोस्तों जैस रिपेश रादरादे मैं पिछले कई दिनों से आपको निजराड मिल्जियम के माद्नम से कई करती दिखा रहा हूं और आगे भी दिखाऊंगा और इसके दिखाने की पीछे ने मैंने मकसद आपको बताया कि हम पर्यावरान पर्याटन के लिए जरूर बचाएं यह जरूर ही है अगर हम आज नहीं समझे तो कल हमें मौकर नहीं मिलेगा क्योंकि आज जो हम देख रहे हैं आज गर्मियों में पारा पचास पहुंच रहा है और पचास में पक्षी मरते हैं हमने कई बार पेपरों में देखा है पड़ा है कि मोर मर गए यह फलाने पक्षी जुलस गए गर्मियों पानी से भी मरते हैं गर्मी से भी मरते हैं तो पच्पन और साथ पारा पहुचने में टेमप्रेजर इसको मेरे हिसाब से 5 से 10 साल ने लगेंगे। जिस स्पीट से हम पानी पेड पहाडों का दोहन कर रहे हैं, उसके संदख्चा नहीं कर रहे हैं। उस हिसाब से गर्मी इतने तेजी से बढ़ रही है। आज से 10 साल पेले ही हमने देखा था इतनी गर्मी नहीं थी। जो हम आज देख रहे हैं या जेल रहे हैं। तो हम एक प्रकृति के प्रती जरूर सजक होना पड़ेगा और पेड़ जरूर लगाना पड़ेंगे। नहीं तो मेरी जो आँख रही है। आने बाले टाइम में आप देखना कहीं ऐसा नहीं हो कि जब कोई पेशन्ट हस्पिटल में भड़ती होगा। और वहां डाक्टर कहेंगे कि इसको इलाज की नहीं इसे सुद्ध हवा की जरूरत है। और शुद्ध हवा चाहिए इसको तुरंथ नहीं तो हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। जब डाक्टर इस तरह की बात करेंगे और उस आदमी को डिश्चार्ज कर देंगे कि इसको तुरंथ सुद्ध हवा की जरूरत है। और जब पेड़ पानी हम नश्ट कर देंगे कहीं नहीं बचेंगे तो फिर सुद्ध हवा कहां बचेंगे। तो कहीं ऐसा नहीं हो कि सोपचास सो दोसो किलिमिटर दूर कहीं एक पेड़ खड़ा है। और जब उनका पैसेंट हास्पिटल से डिश्चार्ज हो जाएगा उसकी जान को खत्रा होगा तो वो सोचेंगे चलो उस पहां पेड़ सुना है। जिसे आज हम बात करते हैं कि फलानी जगे जैसा है जैसा है तो जैसे पेड़ों के बारे में भी कहा जाएगा। तो जब हम पैसेंट बहाँ लेकर पोँचेंगे तो वहां जाके थेखेंगे कि अजाराचे था सी आज पास कई पैसन पैले से ही हैं। और लोग वहां का नजारा जब देखेंगे तो लोग वहां लड़ रहे होंगे एक दूसरे से यह कहेंगे कि भाई तुमारे को थोड़ी रहात है हमारे पेशंट को दो मिनट गो इसकी पेड़ की छाय में सुलाले ने दू तो तो हरा आदमी को लगे जा कि हमारा पेशंट सो हो जात कि यह तो मेरी कल्बना है वर इसा हो सकता है अगर आज अप लोग सजण नहीं हुए तो इस था वह सकता है क्योंकि पेड़ों की सब को जरूरत है आज है और अफेड़ काट भूत रहे हैं लगा भूत कम रहे है अगर लगत नहीं रहे तो हम जो पढ़ते सुनते हैं यह तो कागजीकार रवाई यहां है हवार में उड़ रहे हैं सब इस तरह से काम नहीं चलेगा आप हमें मिलकर खुद कुछ करना पड़ेगा और यह पांच-दस साल का समय है यह करने के लिए इसके बाद हम बहुत लेट हो जाएं क्योंकि कि हम देख रहे हैं डेली बाहान कि डेली इतने बाहान बढ़ रहा है मसेनीरी बढ़ रही है पृत्वी तो बढ़ नहीं रही है पृत्वी के उपर भार बढ़ रहा है इन इतना इसे डल रही है उनसे प्रदूशन हो रहा है बाहन नए आ रहा है उनसे प्रदूशन हो रहा है और उचल उसा नहीं जाने हैं और ना जाने कितने तर एक जहरीं ली होने वाला है वह ना देखें यह ऑना देखें इसके लिए मुझाना पड़ेगा हमें जरूर लगाना पड़ेंगे मेरी बात समझ में आये तो इस काम से मेरे से जुड़ें या आप लोग खुद भी करें यह जरूरी काम है अगर मेरी बात समझ में आये तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें जैसी रिक्रेशन राधे राधे